मैं आपको अपने चैनल मैट्स विजन पर स्वागत करता हूँ मेरा मैट्स विजन 10 प्लस 2 मैट के बेश डाउन है इसलिए इसको लाइक किदिया और सब्सक्राइब किदिया और सेर भी किदिया मैट को जनरल मेट्स के साथ पढ़ाऊंगा और साथ साथ ट्रिक के साहता से भी कोस्टन्स को सॉल्व कराऊंगा ट्रिक के साहता से जो मैं कोस्टन्स को सॉल्व कराऊंगा वह आपको बेनिफिट्स देंगे NDA के एक्जाम में, Air Force के एक्जाम में, NIVI के एक्जाम में और MCA के इंट्रेंस एक्जाम में और जब मैं जनरल मेथड से पढ़ाऊंगा वो आपको 10 प्लस 2 के एक्जाम में वेनिफिट्स करेंगे मैं बहुत ही easy approach से, बहुत ही shorter trick से आपको question से solve करौँगा जिससे आपको कोई भी दिक्टाट नहीं होगी trick कितने मज़ेदार होंगे कि आपको दिखते ही answer आजाएगा या कुछ seconds में answer आजाएगा for example मैं एक question लिखता हूँ question क्या लिखता हूँ कि परवले परवले y square high x plus 4y plus 1 का ना भी लंब की लंबाई बताई ना भी लंब की लंबाई बताईए लंबाई बताईए ठीक है तो इसको method से solve करने में से time लगेगा but मैं जो trick बताने जा रहा हूँ इसको देखते ही answer मिल जाएगा जब भी इस प्रकार का question दिया रहा है कि परवले का ना भी लंबाई हमको निकालना है तो हम क्या करते हैं देखते हैं कि सबसे highest power वाला term कौन सा है तो सबसे highest power वाला term ये है y square क्योंकि इसके degree सबसे ज़्यादा है इसके degree सबसे ज़्यादा है तो इसके जितने भी relative होंगे relative मतलब कि y वाले ही जितने term होंगे उन सबको हम लोग भूल जाएंगे कि ये question में है भी क्योंकि ये highest power वाले term है और उनके ये relatives है बच कौन गया constant बच गया और x वाले term हो बच गया तो constant को भी भूल जाते हैं बच जाता है हमारा x वाले term तो x वाले term को हम अपने पास ले लेते हैं तो x वाले term का coefficient के f5 है तो हमारा यही answer हो गया यही हमारा क्या हो गया ना भी लंब की लंबाई हो गया यही हमारा ना भी लंब की लंबाई हो गया लेखे दोस्तों इतना आसानी से मैंने इसको question को solve कर दिया इसी तरह मैं और भी questions solve करवाऊंगा जब इसको मैं topic wise पढ़ाना शुरूँ करूँगा तो इसको general method से भी पढ़ाऊंगा general method 10 plus 2 वाले students के लिए benefits देगा और जो metric बताऊंगा वो Air Force के Navy के Bhu entrance के और MC entrance के exam में आपके साहता करेगा इसलिए दोस्तों मैं आपसे request करता हूँ कि मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्क्राइब टिडियोर से और कीजिए जिससे मैं आपको अच्छे अच्छे contents प्रवाइड कर सकूँ जहीं जबार